हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel COMPETITIVE FUNDA पर। दोस्तों ये वीडियो मुझे इसलिए बनाना पड़ रहा है क्योंकि जेल वार्डर, Fireman और Ghudsawar पुलिस का जो भर्ती 2016 थी उसका दोबारा से फॉर्म भरे गए थे 2018 में, फिर उसका एग्ज़ाम हुआ, अब फाइनली उसका DVPST होना है। तो DVPST होना है तो उसमें क्या है, कुछ ऐसे सारे जो डॉक्यूमेंट मांगे गए हैं वो आपको पूरे करने हैं। तो उसमें एक डॉक्यूमेंट मांगा गया है आपका एप्लीकेशन फॉर्म। अब देखिए प्रॉब्लम क्या है, 2018 की वैकेंसी थी और कोई कोई कैंडिडेट बहुत सारे ऐसे भी हैं जो 2016 की भर्ती भरे हुए थे, यानी 2016 में इन्होंने फॉर्म भरा था। तो अब उनके पास फॉर्म नहीं है, तो अब वो क्या करें। तो फॉर्म डाउनलोड करने के लिए मैंने कुछ ट्रिक आपको बताई थी कि मतलब कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे प्रॉब्लम ये आ रही कि कुछ समस्याएँ ये हैं कि वहाँ पर आपको ट्रांजेक्शन आईडी चाहिए होगा। आपका ट्रांजेक्शन आईडी आप डालेंगे तभी मिल ओपन होगा, तो वहाँ पर भी आप डाउनलोड नहीं कर पा रहे। रजिस्ट्रेशन स्लिप तो डाउनलोड हो जा रही है वहाँ पर, ठीक है, और वहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देख सकते हैं, लेकिन एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड होने में प्रॉब्लम हो रही है। तो अब आपको क्या करना है, ऐसे में होगा क्या, तो वैसे मैं तो आपसे यही कहना चाहूँगा कि आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरा जहाँ तक एक्सपीरियंस रहा है वहाँ पर जो पूरा स्टाफ होता है वो बहुत ही कोऑपरेटिव होता है। और आप ये भी सोचिए कि आप अकेले ऐसे कैंडिडेट नहीं हैं जिसके पास एप्लीकेशन फॉर्म नहीं होगा। दूसरी बात, वहाँ पर आपका जब आप जाएंगे तो आपका आपको बैठाला जाएगा, उसके बाद आपका बायोमेट्रिक होगा, ठीक है। बायोमेट्रिक जब होता है तो उसमें क्या होगा, जैसे ही आपका बायोमेट्रिक होगा तो तुरंत ही सारा डेटा आपका ऑनलाइन आपका स्टोर्ड है वहाँ पर, वो खुल के आ जाएगा, उनको उसकी ज़रूरत ही नहीं है। अगर आपका एप्लीकेशन फॉर्म आप नहीं ले गए तो आप ऐसा नहीं है कि आप इलीगल हैं या मतलब इलिजिबल नहीं है उस चीज़ के लिए, ठीक है। तो इस वजह से आपको नहीं निकाला जाएगा, ये बिल्कुल दिमाग से निकाल दीजिए। अगर आपके पास एप्लीकेशन फॉर्म नहीं है और बहुत सारे कैंडिडेट के पास नहीं है तो वो वहाँ से, वो खुद भी वहाँ से निकाल सकते हैं, उसका एक्सेस उनके पास रहता है, आपके पास नहीं है तो, ठीक है। तो आप बिल्कुल दिमाग से ये चीज़ निकाल दीजिए, एप्लीकेशन फॉर्म नहीं है तो कुछ नहीं, आप बिल्कुल जाइए वहाँ पर। एप्लीकेशन फॉर्म अगर आपके पास नहीं है तो वहाँ पर आपके साथ कोऑपरेट किया जाएगा। हो सकता है आपसे एप्लीकेशन फॉर्म लिया ही नहीं जाए क्योंकि उनके पास सर्वर पर सारी चीज़ें रहती हैं। बाकी वेरिफिकेशन के लिए आप, आपका बायोमेट्रिक है, बाकी आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है, आपका, आपका आइडेंटिटी के लिए आपके पास फ़ोटो वगैरह सारी चीज़ें हैं, तो आइडेंटिटी तो है ना, मतलब आप फ्रॉड तो नहीं है ना। तो उसमें ऐसा कुछ है नहीं कि आप एप्लीकेशन फॉर्म ना होने की वजह से आपको रिजेक्ट किया जाए। तो बिल्कुल दिमाग से ये चीज़ निकाल दीजिए कि आपको इसकी वजह से बाहर किया जाएगा। मेरा जहाँ तक एक्सपीरियंस है, मैंने देखा है सारा स्टाफ कोऑपरेटिव होता है, आपको पूरा चांस दिया जाएगा। बस सबसे पहले आपको ये चीज़ देखना है कि बायोमेट्रिक, ठीक है, बायोमेट्रिक आपका मैच हो जाना ज़रूरी है। क्योंकि मैं आपको बता दूं, जब मेरा DVPST हुआ था यूपीएसआई के लिए, तो वहाँ पर बायोमेट्रिक जो था वो फर्स्ट टाइम मेरा नहीं हुआ, उन्होंने मुझे अलग बैठा दिया।
थोड़ा मैं परेशान भी था कि मेरा बायोमेट्रिक नहीं मैच हो रहा है, मतलब क्या हुआ ये सब। तो कुछ नहीं, फिर थोड़ी टाइम बाद उन्होंने फिर से मुझे बुलाया और फिर से उन्होंने जब चेक किया, कम से कम दो तीन बार के बाद जब उन्होंने चेक किया तो वो फाइनली एक्सेप्ट हुआ और मेरा जो है फॉर्म फिल हुआ, फॉर्म ओपन हुआ, उन्होंने सारे प्रिंट आउट निकाले। उसके बाद मेरे जितने भी डॉक्यूमेंट थे वहाँ मैच किए उन्होंने, और डॉक्यूमेंट मिलाने के बाद उन्होंने जो है फाइनली फिर पीएसटी होता है, वहाँ पर आपकी हाइट चेक होगी, ठीक है, मेल में और फीमेल में, और मेल के लिए जो है आपका चेस्ट चेक होगा, ठीक है। पुलाव आपको कैसे लाना है वो सारी चीज़ें आप अच्छे से तैयार करके जाइए कि किस तरह से क्या करना है। देखिए मैं आपको बता दूँ, चेस्ट के लिए आपको क्या है, पहले सांस को बिल्कुल छोड़ देना है, ठीक है, सांस को छोड़ देना है और इस तरह से खड़ा होना है। वो जब चेस्ट नाप लेंगे उसके बाद आपको क्या है, सांस है और रोकनी है। तो इस तरह से प्लस पाँच सेंटीमीटर का आपके चेस्ट में एक्सपेंड आ जाएगा। तो ये चीज़ें रहेंगी और यही कुछ चीज़ें हैं जो आप फालतू में जो है भ्रमित हो रहे हैं और परेशान हो रहे हैं, तो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आपके पास अगर Application Form नहीं है तो बेफिक्र होके आप वहाँ पर जाइए, आपको वहाँ पर जो है वो लोग किसी भी तरह से जो भी हो करेंगे, ठीक है। तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप अकेले ऐसे कैंडिडेट नहीं है, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं। तो ये वीडियो सिर्फ मैं आपके लिए इसीलिए बना रहा हूँ कि बहुत सारे लोग एकदम परेशान हैं कि Application Form नहीं मेरे पास है तो मैं क्या करूँ, क्या मुझे वहाँ से वो निकाल देंगे, एकदम मेरे डॉक्यूमेंट फेंक देंगे। ऐसा कहीं नहीं होता, आप लीगल नहीं है, आप लीगली स्ट्रॉन्ग हैं, ठीक है। अगर आपको कोई भी इस तरह से कुछ करता है तो आप आगे आपके पास ऑप्शन होगा, ठीक है, आप कोर्ट जा सकते हैं। तो इस वजह से सिर्फ आपको नहीं निकाला जा सकता क्योंकि आपकी सारी आइडेंटिटी है और इसमें आपकी गलती नहीं है। अगर Application Form नहीं है तो भाई इतना पुराना दो हज़ार सोलह की भर्ती है, उसका Application Form किसके पास रहता है? अगर नहीं है तो उसका सॉल्यूशन होना चाहिए ना, ऑनलाइन ऐसे अपलोड होना चाहिए। तो अभी क्या है, उनके पास बहुत सारा डेटा उन्होंने अपलोड तो किया है, मतलब जो फंक्शन तो दिया हुआ है डाउनलोड करने का, लेकिन वो सारा 2020 से स्टार्ट किया गया है, यानी तो से पहले के जितने एग्जाम थे वहाँ का डाटा उनके पास अपलोडेड नहीं है, जिसकी वजह से up jail warder का जो है एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने में प्रॉब्लम आ रही है। दूसरा, आपके पास ट्रांजेक्शन आईडी वगैरह नहीं है, तो ये सारी चीज़ें समस्या आ रही हैं। तो आप बिल्कुल बेफिक्र होके जाइए और Application Form नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं। हाँ, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि क्या एफिडेविट बनवा लिया जाए इसके लिए, तो देखिए ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है एफिडेविट की, मुझे नहीं लगता ज़रूरत है। बाकी आप चाहें तो बनवा लीजिए, जैसा आपकी मर्ज़ी, ठीक है। और दूसरा मैं आपको बताऊं कि जैसे किसी किसी को प्रॉब्लम ये है कि किसी का नाम जो है, किसी नाम में कुछ कुमारी लिखा है और किसी के में नहीं है, तो ये इतना बड़ा इशू नहीं है। दूसरा, किसी को प्रॉब्लम ये है कि रमेश लिखा है तो उसमें स्पेलिंग गलत हो गई या फादर का नेम गलत है, तो देखिए ये जो चीज़ है, अगर कहीं पर भी आपका गलत है या आपका कोई आधार नंबर गलत पड़ा हुआ तो इसके लिए आप एफिडेविट ज़रूर बनवा के ले जाइए, या फिर आप वहाँ जाइए।
वहाँ जो भी समस्या होगी तो एफिडेविट हो सकता है आपको वहाँ बोला जाए कि आप एफिडेविट बनवा के ले आइए, तो आप वहाँ हो सकता है परेशान हो। इससे पहले आप यहाँ पर भी एक एफिडेविट बनवा के ले जा सकते हैं जिसमें आप आपकी जो भी कमियाँ हैं वो होंगी, ठीक है, पूरी हो जाएंगी। और वहाँ पर होता क्या है, बहुत सारे डॉक्यूमेंट आपके सही नहीं होते तो वो वहाँ पर उस समय वार्निंग या मतलब आपको सुझाव देकर छोड़ देते हैं, कहते हैं नेक्स्ट टाइम जब भी आपका मेडिकल होगा तो आपको ये सारे पूरे करने हैं, क्योंकि मेडिकल के टाइम में भी आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। फिर जब ट्रेनिंग पे जाएंगे तो ट्रेनिंग के टाइम में भी ये सारे डॉक्यूमेंट की जो आपकी फ़ाइल अभी से जो फाइल बन रही है, एक फ़ाइल बनाई जाएगी आपकी, ये फ़ाइल आपकी ज़िंदगी भर घूमती रहेगी, ज़िंदगी भर आपकी ये फ़ाइल घूमती रहेगी। पहले अभी मेडिकल के टाइम में जब आपका मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा तो आपके मेडिकल जहाँ होगा वहाँ पे ये फ़ाइल भर्ती बोर्ड के द्वारा भेजी जाएगी। फिर वो जब फाइल आ जाएगी, आपका मेडिकल होगा, वहाँ पर एक रिपोर्ट लगेगी। उसके बाद जब आप ट्रेनिंग पर जाएंगे तो ट्रेनिंग सेंटर में वही फाइल भेजी जाएगी आपकी, और जब ट्रेनिंग सेंटर में वो फाइल हो जाएगी वहाँ पर भी आपके सारे डॉक्यूमेंट सारी चीज़ें वेरीफाई होंगी फाइनली तब तक, और ज़िंदगी भर की ये फाइल हो जाएगी आपकी, समझ लो। तो इसलिए ये डॉक्यूमेंट एक बार नहीं हो रहे हैं, कई बार वेरीफाई होंगे, तो आप ये बिल्कुल परेशान मत होइए। अगर हाँ आपकी गलती है और वो लोग कुछ बताते हैं कि इसमें आपको ये करेक्शन कराना है तो वो आप करवा लीजिएगा, आपको हो सकता है टाइम दिया जाए और आगे तक के लिए समय दिया जाए, ठीक है। तो बिल्कुल परेशान मत होइए, आराम से DV pst के लिए जाइए और अपनी रनिंग की तैयारी करते रहिए। ज़्यादा लंबा समय नहीं है, रनिंग आपको पता ही है, आपको जो है मेल के लिए अट्ठाईस मिनट में निकालनी है, बाकी फीमेल के लिए चौदह मिनट में, ठीक है। तो ये आप अपने अच्छे से तैयारी कर लीजिए और रनिंग को क्वालिफाई करना है सिर्फ, उसमें कोई भी नंबर नहीं मिलने वाले आपको। क्वालिफाई करने के बाद फिर क्या होगा, जितने भी टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट होंगे उनमें से आपको मेरिट बनाई जाएगी और मेरिट के आधार पर जो भी कैंडिडेट होंगे रिजर्वेशन के बाद आपको सिलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। तो बस बिल्कुल पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, आराम से अपना जो भी डॉक्यूमेंट है उनको तैयार कीजिए, जो नहीं है उनको आप रहने दीजिए, उनके लिए आपको वहाँ सॉल्यूशन मिल जाएगा और आपको एक मौका और भी दिया जाता है वहाँ पर। तो ऐसा नहीं है कि आपको एकदम निकाल दिया जाएगा, एक मौका और दिया जाएगा, आपके जो भी डॉक्यूमेंट कंप्लीट वगैरह नहीं है अगर ऐसा होता है तो, ठीक है। वैसे ऐसा होगा नहीं। तो ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर करिए, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। तब तक के लिए thank you, जय हिंद।